सब्सक्राइब कीजिए OCFE चैनल को और बेल आइकन को दबाईए चैनल के लेटर सब्डेट सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों मैं आपसे पिछली कई वीडियो से यह बात करता आ रहा हूँ कि भूत प्रेत क्या होते हैं और साथ ही मैंने आपको बहुत सी भूतिया जगहों के बारे में भी बताया है जिनके बारे में आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं लेकिन आज मैं आपको एक ऐसे टॉपिक के बारे में बताने जा रहा हूँ जिस पे विश्वास करना थोड़ा मुश्किल होगा और यह है भूतों का मेला दोस्तों आप ने भूतों के बारे में भूतों की बारात के बारे में या फिर किनी भूतों की घटनाओं के बारे में सुना होगा लेकिन क्या आपने कभी भूतों के मेले के बारे में सुना है अगर नहीं तो आप बिल्कुल सही जगा पर आये हैं आज इस वीडियो को देखने के बाद आपको भारत में ही हर साल लगने वाले भूतों के मेले के बारे में पता लग जाएगा नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं One Channel Find Everything तो आईए शुरू करते हैं इस वीडियो को दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि ये सारी जानकारी मैंने इंटरनेट से प्राप्त की है और चैनल भूत प्रेट जैसी किसी भी बात की पुष्टी नहीं करता है और नहीं किसी अंध विश्वास को बढ़ावा देता है तो दोस्तों यह मेला लगता है भारत के मध्य में स्थित मध्य प्रदेश के एक गाउं में यह मेला हर साल मकर सकरांती की पहली पूर्णिमा से शुरू होता है जो की लगबख महीने भर तक चलता है यह मेला बैतूल जिले से करीब 42 किलो मिटर दूर मलाजपुर नामक गाउं में लगता है इस मेले में हर साल हजारों लोगों की भीड शामिल होती है यह मेला सामान्यता है भूत प्रेद जैसी बाधाओं से छुटकारा पाने के लिए लगाया जाता है इस मेले में आकर लोग अपने उपर किसी भी बुरी शक्ती से छुटकारा पा लेते हैं उस गाउं के लोगों की मान्यताओं के अनुसार 1770 के दशक में एक संत थे जिनका नाम गुरू साहब बाबा था और उन्होंने यहां जिन्दा समाधी ली थी लोगों के अनुसार उनके अंदर भूत प्रेतों को वश्मे करने की शक्ती थी और उन्हीं बाबा की याद में यहां हर साल यह मेला लगता है कहा यह जाता है कि जो लोग यहां बुरी शक्तियों से पीछा छुडवाने आते हैं वह एक जंडे की परिक्रमा करते हैं जिससे उनके अंदर की बुरी शक्ती और भूत प्रेत पास में ही लगे एक बरगत के व्रिक्ष पर जाकर बैठ जाते हैं जिससे की उन्हें भूत प्रेत से आजादी मिल जाती है और यह बात तो सिर्फ मेले की थी लेकिन किसी पीडित के ठीक होने के बाद यहां एक अजीब सा कार्य किया जाता है और वह कार्य है ठीक हो चुके व्यक्ति को गुड़ से तौला जाता है और फिर उसी गुड़ को भक्तों के बीच प्रशाद के रूप में बांड दिया जाता है और आश्चरी की बात यह होती है कि इतना सारा गुड़ होने के बावजूद भी वहां चीटिया या फिर मक्खियों का नाम और निशान तक नहीं होता अब बात आती है कि मेले का दृश्य कैसा होता है तो मैं बता दूं कि इस मेले में किसी के हाथ में जंजीर बधी होती है तो किसी के पैरों में बेडिया कोई नाच रहा होता है तो कोई रो रहा होता है और लोगों के अनुसार यह वे लोग होते हैं जिन पर भूतों का साया होता है दोस्तों यह बात कितनी सच्ची है और कितनी जूटी यह तो हमें नहीं पता और अगर विशेशग्यों की माने तो उनके अनुसार मेले में जो लोग आते हैं वह किसी भूत प्रेट से नहीं बल्कि ही किसी मानसिक या शारिरिक बिमारी से ग्रस्त होते हैं तो दोस्तों आप इस बारे में क्या सोचते हैं क्या यह सच है या फिर आप इसे सीरे से खारिच करते हैं प्लीज मेरे साथ अपने विचार जरूर कमेंट करके साजा कीजिए और दोस्तों मैं एक बार फिर से बता देना चाहता हूँ कि चैनल किसी भी बूत प्रेत की बात की पुछ्टी नहीं करता है और यह सारी जानकारी गूगल से प्राप्ट की गई है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना मुले